Hello everyone, welcome to Challenger classes. My name is Udit Gupta. आज हम लोग क्लास टेंथ का एक और न्यू चैप्टर शुरू करने वाले हैं जो कि है CURRENT ELECTRICITY। ठीक है, इस चैप्टर में हम लोग बहुत बेसिक चीजों को समझेंगे कि ELECTRIC CURRENT क्या होता है, POTENTIAL DIFFERENCE क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है, COMBINATION OF RESISTORS पर हम लोग बात करेंगे, साथ ही साथ इलेक्ट्रिकल एनर्जी या ELECTRICAL POWER को भी डिस्कस करेंगे। तो बहुत बड़ा चैप्टर होने वाला नहीं है ये। इस चैप्टर को हम लोग मोस्ट प्रोबेबली छह से सात लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। आज का जो लेक्चर बेस्ड है हमारा, वो हम CHARGES और CURRENT को डेडिकेट करेंगे। हम ये समझेंगे CHARGES क्या होते हैं और CURRENT क्या होता है। हालांकि एनसीईआरटी में CHARGES को लेकर के कोई डिस्कशन उतना खास किया नहीं गया है, लेकिन बिना CHARGES को समझे हम लोग CURRENT को नहीं समझ पाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग CHARGES के बारे में अच्छे से समझेंगे, उसके बाद हम लोग व्हाट इज ELECTRIC CURRENT या CURRENT क्या होता है इसको समझेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। ठीक है, तो CHARGES क्या होता है, CHARGES को समझने से पहले मैं एक टॉपिक को आप मैं एक टॉपिक को आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं जो कि है ग्रेविटेशनल फोर्स। जैसे हम लोग अर्थ पर खड़े हैं तो अर्थ हमें अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है ना। अर्थ पर अगर हम खड़े हैं तो अर्थ हमें अपनी तरफ खींच रहा है। अर्थ क्या कर रहा है, हमें अपनी तरफ खींच रहा है। ठीक है, ये देखिए, ये अर्थ का हम पर लगाया गया फोर्स है और उसी तरीके से हम भी अर्थ पर फोर्स लगाते हैं। खैर इसकी बात बाद में करेंगे, पहले इसको समझते हैं कि अगर हम अर्थ पर खड़े तो अर्थ हमें अपनी तरफ क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है। या अर्थ पर कोई भी ऑब्जेक्ट है, अगर अर्थ के ऊपर बिल्डिंग्स हैं, टेबल है, चेयर है, कार है, जो भी चीजें अर्थ के सरफेस पर हैं, उन सभी चीजों को अर्थ क्या कर रहा है, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। जो अर्थ के सरफेस पर है उन्हें तो अर्थ अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ही रहा है। ठीक है, बाकी जो अर्थ के सरफेस से ऊपर है, ठीक है, जैसे कोई चीज गिर रही है तो उसको भी अर्थ अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है तभी वो गिर रही है। ठीक है, मून को अट्रैक्ट कर रहा है तभी मून क्या कर रहा है, अर्थ का रिवोल्यूशन लगा रहा है। ठीक है, तो यहां पर ये जो फोर्स अर्थ हम पर लगा रहा है या जो भी हैवी ऑब्जेक्ट्स दूसरे ऑब्जेक्ट्स पर फोर्स लगाते हैं, उस फोर्स को ग्रेविटेशनल फोर्स कहा जाता है। क्लास नाइन्थ में ग्रेविटेशनल फोर्स हमें पढ़ाया जाता है। तो उसमें हमने क्या सीखा, एक ऑब्जेक्ट जब दूसरे ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाता है तो उस फोर्स को हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। चलो ये तो हमने सीख लिया। वहां हमें हमने एक और बात सीखी थी कि एक ऑब्जेक्ट या अर्थ या कोई कोई भी दूसरा हैवी ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पर फोर्स क्यों लगा रहा है, ऐसी कौन सी चीज है उनके पास जिनकी वजह से वो एक दूसरे पर फोर्स लगा पा रहे हैं। ऐसा ही नहीं है कि अगर अर्थ हम पर फोर्स लगा रहे तो हम भी अर्थ पर फोर्स लगाएंगे। यहां पर मैंने डायग्राम के थ्रू समझाने की कोशिश करी है कि अर्थ हम पर फोर्स लगा रहे, उसी तरीके से हम भी अर्थ पर फोर्स लगा रहे हैं। ठीक है, तो यहां कौन सी ऐसी चीजें हैं हमारे पास या अर्थ के पास जिसकी वजह से हम एक दूसरे पर फोर्स लगा पा रहे हैं। सोचिए थोड़ा, वो क्या ऐसी चीज है जिसकी वजह से अर्थ हम पर फोर्स लगा रहा है या हम अर्थ पर फोर्स लगा रहे हैं। तो वो है एक चीज है मास। कौन सी चीज है वो? मास। हमारे पास हमारा मास है, अर्थ के पास उसका मास है, अलग अलग ऑब्जेक्ट्स के पास उनका उनका मास है। तो ये जो मास है, इस मास की वजह से ही अर्थ हम पर फोर्स लगा रहा है और हम अर्थ पर फोर्स लगा रहे हैं। और ये मास पर ही डिपेंड करेगा कि अर्थ हम पर कितना फोर्स लगाएगा।
या कोई भी दूसरा ऑब्जेक्ट किसी दूसरे ऑब्जेक्ट पर कितना फोर्स लगाएगा, ये उसके और वो ऑब्जेक्ट जो फोर्स लगा रहा है उस पर डिपेंड करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर मास एक ऐसी क्वांटिटी है, एक ऐसी क्वांटिटी है जो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए। किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए। बच्चा लोग कहेंगे सर पढ़ाना CURRENT ELECTRICITY है और आप जो है ग्रेविटेशनल फोर्स स्टार्ट कर दिए हो। बस पाँच मिनट रुको, अभी समझ में आएगा क्यों डिस्कस कर रहे हैं। तो मास एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से हम सब पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। अच्छा, मास के बारे में अगर हम और सोचें तो मास हमारी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। कैसी प्रॉपर्टी है? इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है मास हमारी। What is intrinsic? तो इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक दो वर्ड होते हैं, पहले इनको डिस्कस कर लेते हैं। इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक दो जो होते हैं, इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक दो वर्ड होते हैं। इंट्रिंसिक का मतलब होता है आंतरिक, जो अंदर है, जो हमसे जुड़ी हुई है, हमसे अंदर है। आंतरिक मतलब बाहर की प्रॉपर्टी, जो बाहर दिख रही है। ठीक है, तो मास एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, मास हमसे जुड़ा हुआ है, हमारा मास हमसे जुड़ा है, जहाँ जहाँ जाएँगे मास हमारे साथ साथ जाएगा, हम उसको अपने से अलग नहीं कर सकते। तो ऐसी प्रॉपर्टी जो हमारे साथ जुड़ी हुई है, जिसको हम अपने से अलग नहीं कर सकते, वो इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी कहलाती है, आंतरिक। तो यहां पर देखिएगा ध्यान से, तो मास हमारी कौन सी प्रॉपर्टी है? मास हमारी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, और इसी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी की वजह से हम पर एक फोर्स काम कर रहा है जो कि ग्रेविटेशनल फोर्स है, और इसी फोर्स की वजह से हम अर्थ की तरफ अट्रैक्शन का फोर्स फील कर रहे हैं, और या फिर हम अर्थ को अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, या कोई, या फिर अर्थ जो है वो मून को अट्रैक्ट कर रहा है। ठीक, तो यहां पर देखिए मास एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी जिसकी वजह से एक फोर्स काम कर रहा है जिसको ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। अगर हम चाहें तो क्या ये मास हम अपने से अलग रख सकते हैं? जैसे हम, मेरा मन किया ना कि आज चलो भैया दो किलो मास घर पर छोड़ के घर जाते हैं, थोड़ा सा सही रहेगा। या फिर जो लोग कहीं किसी ओकेजन में जाना है, पार्टी में जाना है, शादी में जाना है, वो लोग क्या करें, वो लोग अच्छे दिखने के लिए दो चार किलो घर पर छोड़ दें, फिर वापस पार्टी से आएं, अच्छा बन के जाएं, फिर वापस आएं तो उस मास्क को कैरी कर लें। ऐसा पॉसिबल नहीं है ना, ऐसा होता तो कितनी अच्छी बात होती, नहीं। तो यहाँ पर क्या होता है, और जो लोग पतले दुबले मेरी तरह, वो क्या करते हैं, वो दो चार किलो किसी से उधार लेते हैं, भाई दो किलो दे दो उधार है, जाते हैं पार्टी में अच्छा दिखना है। तो यहाँ पर क्या है, तो मास एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसको आप अपने से अलग नहीं कर सकते, अपने से अलग निकाल के नहीं रख सकते, ये आपकी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, आंतरिक प्रॉपर्टी, और इसी प्रॉपर्टी की वजह से आप सब पर ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा है, या जो भी ऑब्जेक्ट है उन सब पर ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा है। आ रही बात समझ? तो अब ये तो हम जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में बात करें, वैसे ही अगर आपको पता हो तो जो हमारा एटम होता है ना, जो हमारा एटम होता है, एटम के पास होते हैं इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स। अब हम अपने कॉन्सेप्ट पर आते हैं। ये मेरा एटम है, ठीक है, ये मेरा एटम है, ठीक है। एटम के न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं और शेल्स में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। शेल्स में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। चलो ठीक है, ये मेरा एटम है, इसके शेल्स में इलेक्ट्रॉन है और न्यूक्लियस में प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन है। तो ये जो पार्टिकल्स हो गए ना, ये हमारे जो पार्टिकल्स हो गए, प्रोटॉन होते तो बहुत छोटे हैं, ये बहुत ज्यादा छोटे बेसिक पार्टिकल हैं सबसे, ये इनको एलिमेंट्री पार्टिकल्स भी कहते हैं। प्रोटॉन हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, ठीक है, और न्यूट्रॉन हो गया। तो आपने देखा होगा कि न्यूक्लियस जो होता है, न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगा के उनको शेल्स में बांधे रखता है या शेल्स में रखता है, ठीक है। जैसे अगर सन है तो सन के चारों तरफ प्लैनेट्स क्यों घूम रहे हैं, क्योंकि सन ने क्या कर रखा है, फोर्स लगा करके सारे प्लैनेट्स को पकड़ के रखा हुआ है। वैसे ही न्यूक्लियस भी फोर्स लगाता है इलेक्ट्रॉन्स पर, इलेक्ट्रॉन्स को क्या करता है, शेल्स में बांध के रखता है, बाउंड करके रखता है। तो ये न्यूक्लियस में एक्चुअली क्या है, न्यूक्लियस कुछ है नहीं, न्यूक्लियस तो बेसिकली प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का कलेक्शन है, वहां ढेर सारे प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, वही न्यूक्लियस है। तो न्यूक्लियस में प्रेजेंट प्रोटॉन क्या करते हैं, वो सभी इलेक्ट्रॉन्स को पकड़ के रखते हैं, सभी इलेक्ट्रॉन्स को पकड़ के रखते हैं। तो अब इलेक्ट्रॉन्स को अगर प्रोटॉन पकड़ के रख रहे हैं या प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगा रहे हैं, तो वो फोर्स लगा रहे हैं ना प्रोटॉन पर, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन पर फोर्स लगा रहे हैं ना, या यूं कह लीजिए इलेक्ट्रॉन भी प्रोटॉन पे फोर्स लगा रहा है, ठीक है, दोनों एक दूसरे पर फोर्स लगा रहे हैं अट्रैक्शन का। तो ये फोर्स क्यों लगा रहे हैं, कहां से लगा रहे हैं? तो जैसे हम सबके पास एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है मास, वैसे ही फंडामेंटल पार्टिकल्स, इनको क्या बोलते हैं, फंडामेंटल पार्टिकल्स, ठीक है, क्या बोलते हैं इनको, फंडामेंटल पार्टिकल्स बोलते हैं। एक सेकंड रुकिएगा थोड़ा, ठीक है, इनको क्या बोलते हैं, फंडामेंटल पार्टिकल्स बोलते हैं, ठीक है। ये सब है फंडामेंटल पार्टिकल, इन्हीं से सब कुछ बना, इन्हीं से एटम बना, एटम से मॉलिक्यूल बना, मॉलिक्यूल से बहुत सारी चीजें बनी, तो ये फंडामेंटल पार्टिकल्स है। तो ये जो फंडामेंटल पार्टिकल है ना, ये भी एक दूसरे पर फोर्स लगाते हैं, force of attraction, force of repulsion दोनों लगाते हैं। हालांकि ग्रेविटेशनल फोर्स खाली अट्रैक्टिव फोर्स है नेचर में, खाली अट्रैक्शन का फोर्स है, लेकिन ये जो इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन एक दूसरे पर फोर्स लगा रहे हैं, ये कैसा फोर्स लगाते हैं, ये अट्रैक्शन का भी लगाते हैं, रिपल्शन का भी लगाते हैं। प्रोटॉन जो है, प्रोटॉन जो है वो इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, ठीक है, तभी जो इलेक्ट्रॉन है वो शेल्स में रह पाते हैं, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करूं तो प्रोटॉन दूसरे प्रोटॉन को रिपल करता है, क्या करता है, रिपल करता है, ठीक है। अच्छा, उसी तरीके से एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, रिपल करता है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एक दूसरे पर फोर्स लगा रहे हैं, तो यहां कौन सी प्रॉपर्टी है इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन के पास जिसकी वजह से वो एक दूसरे पर फोर्स लगा रहे हैं, उसी प्रॉपर्टी का नाम बेटा CHARGES है। चार्ज क्या है, चार्ज। चार्ज भी एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, चार्ज क्या है, एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। क्या है, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। किसकी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है भाई, फंडामेंटल पार्टिकल्स की सर जी। चार्ज क्या है, चार्ज इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की, ठीक है। तो ये जो चार्ज है ना वो इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की, जिसकी वजह से वो एक दूसरे पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन लगा पा रहे हैं।
चार्ज इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से वो एक दूसरे पर अट्रैक्शन का और रिपल्शन का फोर्स लगा पा रहे हैं। ठीक है, तो चार्ज क्या होता है? तो चार्ज एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है एलिमेंट्री पार्टिकल्स की या फंडामेंटल पार्टिकल्स की, जिनकी वजह से वो एक दूसरे पर फोर्स लगा पाते हैं या खुद एक्सपीरियंस कर पाते हैं। ठीक है, अब जैसे इलेक्ट्रॉन पर चार्ज है, इसी वजह से वो प्रोटॉन के द्वारा लगाया गया फोर्स एक्सपीरियंस कर पा रहा है, और प्रोटॉन पे चार्ज है, इसी वजह से वो इलेक्ट्रॉन पर फोर्स लगा पा रहा है। तो चार्ज की कहानी समझ में आई। चार्ज क्या होता है? जो भी एटम्स के अंदर पाए जाने वाले फंडामेंटल या एलिमेंट्री पार्टिकल्स होते हैं, उनपे, उनके पास जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी का नाम चार्ज है, जिस वजह से वो एक दूसरे पर फोर्स लगाते हैं अट्रैक्शन और रिपल्शन का। तो कहोगे सर इनके पास चार्ज होता है तो मास नहीं होता होगा, ऐसा नहीं, इनके पास दोनों चीजें होती हैं, चार्ज भी होता है और मास भी होता है। ठीक है, दोनों प्रॉपर्टीज होती हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब चार्ज की डेफिनेशन को समझते हैं। इसको नोट डाउन करना है तो आप नोट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, इसको नोट डाउन कर लीजिए अगर आपको करना है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चार्ज की अगर डेफिनेशन की बात करी जाए तो what is charge? Charge is an intrinsic property of elementary particles of matter which give rise to electric force between various objects. तो यहां पर इस डेफिनेशन की अगर हम ध्यान से समझें तो यहां पर इस डेफिनेशन को अभी के लिए मैं मॉडिफाई कर देता हूं। Charge is an intrinsic property of elementary particle of matter. अब इस लाइन को यहां से मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करूंगा अभी आपके लिए। तो मैटर ड्यू टू विच, यहां लिख दीजिए due to which, due to which they experience, due to which they apply, apply करते हैं, एंड एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस मतलब फोर्स भी एक्सपीरियंस करते हैं, and experience force of attraction, कैसा force? Force of attraction and repulsion, force of attraction and repulsion on each other, on each other. ये अभी आपकी आपके लिए ये डेफिनेशन अभी परफेक्ट है। ठीक है, ऊपर वाली डेफिनेशन जो भी इसमें लिखी थी उसको मत, उस पर मत जाइए, उसको भी समझा सकता हूं लेकिन जरूरत नहीं उसकी। Electric charge is an intrinsic property of elementary particles of matter due to which they apply और experience, due to which they apply and experience force of attraction and repulsion on each other. Charge एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है एलिमेंट्री पार्टिकल्स की, एलिमेंट्री पार्टिकल यानी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन्स की, जिसकी वजह से वो एक दूसरे पर फोर्स लगाते भी और एक दूसरे के द्वारा लगाया गया फोर्स एक्सपीरियंस भी करते हैं। वो फोर्स कैसा हो सकता है? अट्रैक्शन का भी हो सकता है और रिपल्शन का भी हो सकता है। इलेक्ट्रिक चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है? Scalar. Scalar in the sense होता है ना जिसकी डायरेक्शन नहीं होती। अब मेरे पास मास है तो मास की क्या डायरेक्शन है भाई? है तो है, चाहे मैं इधर खड़ा रहूं चाहे उधर, मास तो उतना ही रहेगा। तो मास की तरह CHARGES भी क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। एसआई यूनिट चार्ज की कुलम्ब है। एसआई यूनिट चार्ज की क्या कुलम्ब है।
कैपिटल सी से इस यूनिट को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे मास की एसआई यूनिट केजी है, वैसे चार्ज की एसआई यूनिट क्या है, कूलम्ब है। अच्छा, अब यहां CHARGES दो तरह के होते हैं। CHARGES कितने तरह के होते हैं? अगर मैं बात करूं तो चार्ज दो तरह के होते हैं। एक होता है पॉजिटिव चार्ज, एक होता है पॉजिटिव चार्ज जो कि प्रोटॉन के पास होता है। किसके पास होता है बेटा लोग? प्रोटॉन के पास होता है। और एक होता है निगेटिव चार्ज, और ये निगेटिव चार्ज किसके पास होता है? इलेक्ट्रॉन्स के पास होता है। ठीक है, किसके पास होता है? इलेक्ट्रॉन्स के पास होता है। तो दो तरह के CHARGES हो गए, positive charge and negative charge. अच्छा, अब जैसे अब एक और बात है, मेरा मास कुछ होगा, किसी और का मास कुछ होगा, बहुत रेयर या बहुत कोइंसिडेंस हो गया तो अगर मेरा मास 65 केजी है तो किसी और का भी मास एग्जैक्टली मेरे जितना होगा 65 होगा। नहीं तो बहुत कोइंसिडेंस की बात है ये, नहीं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि सबका मास एक जैसा हो, किसी का कुछ होगा किसी का कुछ होगा, डिपेंड करता है, ठीक है, उनकी एज पर, ठीक है, उनकी डाइट पर, सब पर डिपेंड करता है कि किसका मास क्या होगा, किनका मास क्या होगा। लेकिन CHARGES के साथ ऐसा नहीं है। अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन है, कैसा भी इलेक्ट्रॉन हो, अब जैसे अगर मेरी बात करें तो बहुत सारे एलिमेंट आपको पता होंगे, हाइड्रोजन हो गया, हीलियम हो गया, लिथियम हो गया, बेरिलियम हो गया, बोरॉन हो गया, कार्बन, बहुत सारे एलिमेंट है ना, 118 एलिमेंट है टोटल। तो 118 एलिमेंट है, सभी एलिमेंट के जो एटम्स होते हैं वो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन से बने होते हैं। आप सभी को पता है, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन, हीलियम के पास दो, लिथियम के पास तीन, बेरिलियम के पास चार, बोरॉन के पास पांच, कार्बन के पास छह, ऐसे nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, ऐसे करके टोटल 118 एलिमेंट्स होते हैं, सबके पास इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग आप ये देख सकते हो कि किस एटम में, किसके एटम में कितना इलेक्ट्रॉन होता है। तो चाहे आप हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन ले लो, चाहे लिथियम का ले लो, चाहे कार्बन का ले लो, चाहे जिंक का ले लो, हैं, चाहे आप बेरियम का ले लो, किसी का भी इलेक्ट्रॉन ले लो, फर्क नहीं पड़ता। वो सभी इलेक्ट्रॉन का के पास जो चार्ज होगा, उन सभी इलेक्ट्रॉन के पास जो चार्ज होगा वो सेम होगा। और उस चार्ज की वैल्यू क्या होगी, उस इलेक्ट्रॉन पे प्रेजेंट चार्ज की वैल्यू क्या होगी? तो एक इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है, एक इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता था minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम्ब। कितना होता है? Minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का होता है। कितना चार्ज होता है? Minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। वो चार्ज दुनिया के किसी भी एटम का हो, सॉरी इलेक्ट्रॉन दुनिया के किसी भी एटम का हो, उस एटम के इलेक्ट्रॉन के पास इतना ही चार्ज होगा। एक इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूं कि एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है। वैसे प्रोटॉन के लिए भी सेम स्टेटमेंट है, किसी भी एटम, किसी भी एलिमेंट के एटम का प्रोटॉन हो, फर्क नहीं पड़ता। हाइड्रोजन एलिमेंट है, उसके एटम का जो अगर मैं प्रोटॉन उठाऊंगा तो उस पर चार्ज मिलेगा मुझे कितना, plus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। मतलब मैग्नीट्यूड जो है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के चार्ज का वो सेम होता है, बस नेचर अपोजिट होता है। इलेक्ट्रॉन का नेचर निगेटिव होता है, प्रोटॉन का पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं दुनिया के किसी भी एलिमेंट का एटम उठा लूं, मैं हाइड्रोजन का एलिमेंट, हाइड्रोजन एटम का प्रोटॉन ले लूं, मैं ऑक्सीजन एटम का प्रोटॉन ले लूं, मैं किसी और भी किसी आयरन के एटम का प्रोटॉन ले लूं, कोई भी एटम का प्रोटॉन ले लूं, उस पर चार्ज, अगर एक प्रोटॉन की मैं बात करूं तो उस पर इतना चार्ज होगा।
ये बात समझ में आई? अच्छा, ये जो वैल्यू है ना, ये जो वैल्यू है 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, इसको ई बोलते हैं, फंडामेंटल चार्ज बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? फंडामेंटल चार्ज। तभी यहां पर देखिए पॉजिटिव चार्ज को प्लस ई लिखा हुआ है। प्लस ई का मतलब होता है प्लस 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, इसको ई से रिप्रेजेंट करते हैं, इस वैल्यू को, इस मैग्नीट्यूड को ई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसीलिए यहां पर लिखा है a proton has a positive charge of plus E and a electron has a negative charge of minus E. तो प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है प्लस ई का और इलेक्ट्रॉन पर निगेटिव चार्ज होता है माइनस ई का। और ई की वैल्यू क्या होती है? 1.6 पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम्ब। ठीक है, ये वैल्यू होती है किसकी? चार्ज की। किस पर? इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन की। आ रही है बात समझ में? तो अच्छा, अगर मैं आपसे बहुत बेसिक क्वेश्चन करता हूं, ठीक है, इसको लिख लो पहले आप लोग, इसको आप लोग लिख लो, ठीक है। ये यहां पर जो भी आपको समझ में आए डेफिनेशन, क्योंकि ये अभी इरेज हो जाएगा तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो बेसिकली, बाद में नोट्स बनाना, ठीक है, या पॉज करके लिखना है चाहो तो लिख लो। मैं अभी दो दस पंद्रह सेकंड के लिए स्क्रीन से हटा हुआ हूं, आराम से स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़े, चलिए ठीक है। तो अब यहां पर ध्यान दीजिए, अब मुझे तो पता चल गया कि एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, एक प्रोटॉन पे कितना चार्ज होता है। मैं आपको बोलता हूं, मेरे को बताओ, अगर एक इलेक्ट्रॉन पर, एक इलेक्ट्रॉन पर ई माइनस बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन को ई माइनस से रिप्रेजेंट करते हैं, एक इलेक्ट्रॉन पर अगर minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का चार्ज होता है, तो एक, अगर एक इलेक्ट्रॉन पर इतना चार्ज है तो बताओ मेरे को कि दस इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होगा। क्या करोगे आप? कहोगे सर ये इतना सिंपल क्वेश्चन दोगे सर हमको, इतना भी है डम माइंडेड समझा है कि ऐसे क्वेश्चन दे रहे हो। सबको पता है क्या करेंगे, क्या करेंगे? एक इलेक्ट्रॉन पर अगर minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का चार्ज, दस पे कितना होगा? दस से मल्टीप्लाई कर दो, बस खत्म काम। टेन से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। देखो यहां क्या करोगे, दस इलेक्ट्रॉन का पूछा है ना, तो एक इलेक्ट्रॉन का पता है, तो एक इलेक्ट्रॉन में क्या करो, जो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है उसको दस में मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या आ जाएगा आपको, दस इलेक्ट्रॉन पर चार्ज आ जाएगा। अच्छा ये टेन है, यानी टेन की पावर वन है, तो पावर वन है और पावर माइनस नाइनटीन, तो सॉल्व करोगे तो क्या मिलेगा, टेन की पावर माइनस एटीन कूलम मिलेगा ना। एक्सपोनेंट एंड पावर पढ़ा होगा, बेस सेम होता है, पावर ऐड हो जाती है। वन में माइनस नाइनटीन ऐड करो तो माइनस एटीन बचेगा ना, ठीक है। अच्छा अगर मैं आपसे बोलूं कि बताओ बच्चा पच्चीस इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होगा, तब क्या करोगे, तब क्या करोगे? कहोगे सर फिर से वही बात, कहोगे सर पच्चीस का मल्टीप्लाई करेंगे और क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे, एक इलेक्ट्रॉन पे जितना चार्ज होता है उसमें ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे, हो गया काम खत्म। इतना क्या दिमाग लगाना है, तो मल्टीप्लाई करिए, ट्वेंटी फाइव इंटू वन पॉइंट six करिए, करिए मल्टीप्लाई। बच्चों की तरह ऐसे बनाता हूं मैं, सिक्स फाइव जा थर्टी थ्री, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री फिफ्टीन, जीरो जीरो फोर पॉइंट यहां आएगा, ठीक है। तो क्या आ रहा है, forty, forty point zero into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो इतना, इतना, इतना क्या हो गया, इतना हमारे पास चार्ज हो गया 25 इलेक्ट्रॉन पर। तो हमने ये देखा, अच्छा प्रोटॉन के लिए भी क्या यही सेम चीज चलेगी, प्रोटॉन के लिए भी क्या ये सेम चीज चलेगी? तो देखते हैं, अगर मेरे पास एक प्रोटॉन पर, अगर मेरे पास एक प्रोटॉन पर plus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का चार्ज है, तो 20 प्रोटॉन पर कितना होगा? तो सर जी वही काम करने वाले हो आप, क्या करोगे आप, 20 का मल्टीप्लाई करा दोगे इसमें, आप यही करोगे जी बेटा, यही करना ही पड़ेगा। तो यहां पर देखिए जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो आएगा थर्टी टू इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, ठीक है, मल्टीप्लाई करा दिया मैंने, ये 20 प्रोटॉन पर चार्ज आ गया। तो हमें पता है अगर मुझे एक इलेक्ट्रॉन का एक प्रोटॉन का चार्ज पता है तो मुझसे कितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या कितने भी नंबर ऑफ प्रोटॉन का चार्ज पूछे मैं इजीली मल्टीप्लाई करके निकाल लूंगा। तो चार्ज को क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो आप कंफ्यूज मत होना, ये चार्ज की यूनिट है कूलम्ब, चार्ज की यूनिट है कूलम्ब, लेकिन चार्ज को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, क्यू से करते हैं। यूनिट है कूलम्ब, कूलम्ब एक यूनिट है, लेकिन चार्ज का जो सिंबल है कि हम चार्ज के बारे में बात कर रहे हैं वो क्यू है, ठीक है। तो यहां जो चार्ज होता है वो चार्ज होता है Q is equals to N E, और यहां पर आप प्लस माइनस लगा सकते हो, ठीक है। तो आपका जो चार्ज होता है ना वो उस, उसको फाइंड आउट कैसे करते हैं, किस फॉर्मूले से, Q is equals to N E से करते हैं, ठीक है। यानी ये है E क्या है, E की वैल्यू क्या है, E की वैल्यू क्या है, E है हमारा 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम्ब है हमारा, ठीक है। और N क्या है, N हमारा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है। जैसे हमारे पास 10 इलेक्ट्रॉन है तो मैं 10 का मल्टीप्लाई E से करा दूंगा, मेरे पास 25 इलेक्ट्रॉन है तो मैं 25 का मल्टीप्लाई E से करा दूंगा, मेरे पास 20 प्रोटॉन है तो मैं 20 का मल्टीप्लाई E से करा दूंगा। तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, मैं नम, मैं टोटल चार्ज निकालने के लिए मैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या नंबर ऑफ प्रोटॉन का E से, यानी फंडामेंटल या एलिमेंट्री जो चार्ज है उससे क्या कर रहा हूं, मल्टीप्लाई कर दे रहा हूं। तो ये फॉर्मूला याद रखना, Q is equals to N। अच्छा प्लस माइनस का क्या मतलब है यहां पर, अगर प्रोटॉन के लिए चार्ज निकालोगे तो प्लस साइन, इलेक्ट्रॉन के लिए चार्ज निकालोगे तो माइनस साइन। आ रही है बात समझ में, बहुत सिंपल सी चीज है। तो इस तरीके से आप किसी भी, आप किसी भी जो है नम, कितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन आपको दे दिए जाएं, आप उससे चार्ज निकाल सकते हो। लिख लो इसको फॉर प्रैक्टिस, इसको लिख लो कॉपी में, स्क्रीनशॉट ले लो, पॉज कर लो। मैं थोड़ा सा जो है 10 सेकंड के लिए स्क्रीन से हटाऊं अभी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गई CHARGES की कहानी। इतने देर में हमने CHARGES को सीखा। सर ये तो है नहीं एनसीईआरटी में, आपने इतना पढ़ा दिया, ये तो आउट ऑफ सिलेबस है। बेटा देखो, अगर ये नहीं पढ़ाऊंगा तो चार्ज समझ में नहीं आएगा। तो अब हम आते हैं अपने करंट के ऊपर। करंट क्या है? तो देखिए क्या होता है ना, करंट कैसे बना। तो जब ये CHARGES, जिन CHARGES की हम बात कर रहे हैं ना, जब ये CHARGES मोशन करते हैं या मूव करते हैं कंडक्टर के अंदर, तो करंट कॉज करते हैं।
इन्हीं CHARGES का फ्लो क्या कॉज करता है? करंट कॉज करता है। कैसे करता है आइए समझते हैं। तो जो भी हमारे कंडक्टर होते हैं ना, जो भी हमारे कंडक्टर होते हैं ना, कंडक्टर, ये देखिए दो, दो डायग्राम से, पहला डायग्राम जो यहां पर है, पहला डायग्राम में आप देखो ध्यान से, मैं इस फिगर को थोड़ा सा सही कर देता हूं ताकि आपको ये दिखाई दे। यहां पर देखो ध्यान से, यहां पर दो मैंने डायग्राम्स बनाए, एक ये डायग्राम है और ये जो डॉट आपको दिख रहा है ना, ये जो डॉट आपको दिख रहा है ये एरो है, ये डायरेक्शन है मोशन की। तो दो डायग्राम से, एक डायग्राम वो जिसमें ये भी मेरा कंडक्टर है, ये भी मेरा कंडक्टर है और ये भी मेरा कंडक्टर है, ठीक है, दोनों कंडक्टर है मेरे। लेकिन एक दोनों में डिफरेंस क्या है दोनों डायग्राम में, इस डायग्राम में कंडक्टर में बैटरी कनेक्टेड नहीं है और इस डायग्राम में कंडक्टर में बैटरी कनेक्टेड है। तो जो भी हमारा कंडक्टर होता है ना, उसके पास बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। कहानी को सुनना आप, हमारा जो भी कंडक्टर होता है ना उसमें बहुत सारे क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वो मोशन करते हैं। वो क्या करते हैं, कंडक्टर में मूव करते हैं। लेकिन जब ये रैंडम डायरेक्शन में मूव करते हैं ना, कोई इलेक्ट्रॉन इधर को भाग रहा चाह रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर भाग रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर भाग रहा है, कोई इधर को भाग रहा है, कोई इधर को भाग रहा है, तो हर इलेक्ट्रॉन यहां पर रैंडम मोशन कर रहा है। आप देख सकते हो यहां पर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या कर रहे हैं, रैंडम मोशन कर रहे हैं। आ रही है बात समझ में? तो जितने भी इलेक्ट्रॉन यहाँ रैंडम मोशन कर रहे हैं ना, वो कभी भी करंट कॉज नहीं कर सकते, क्योंकि करंट तभी बनेगा जब ये सारे इलेक्ट्रॉन्स एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करेंगे। तो क्या है करंट? तो जब ये जितने भी इलेक्ट्रॉन यहाँ जो रैंडम मोशन कर रहे हैं, जब ये सारे इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मोशन करना शुरू कर देते हैं तो करंट कॉज करते हैं। फिर से सुनना मेरी बात, ये जो अभी आप देख रहे हो ना नॉर्मल कंडीशन में जो कंडक्टर होता है, कंडक्टर के पास हमेशा फ्री इलेक्ट्रॉन होता है। कहां से आता है उसके भी बारे में बात होगी अभी। तो ये जो भी कंडक्टर होता है ना, कंडक्टर के पास क्या होता है, कंडक्टर के पास हमेशा बहुत सारा फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, बहुत सारा फ्री इलेक्ट्रॉन होता है। और जब ये फ्री इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन करता है तब कोई करंट नहीं बनता। रैंडम मोशन का मतलब कोई इलेक्ट्रॉन कहीं भी भाग रहा है, हाँ, कोई कंट्रोल नहीं है कंडक्टर का कि इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाए। हर इलेक्ट्रॉन अपनी मनमर्जी के अकॉर्डिंग जिधर जा रहा है उधर जा रहा है, भाग रहा है। तो यहां पर ऐसे कंडीशन में कोई करंट नहीं बन रहा। हालांकि इलेक्ट्रॉन मोशन में तो है लेकिन कोई करंट नहीं बन रहा। लेकिन जैसे ही हम एक कंडक्टर को बैटरी से कनेक्ट करते हैं, आई होप आपको ये डायग्राम दिख रहा होगा, एक सेकंड में देख लेता हूं, जी दिख रहा है। जैसे ही हम किसी कंडक्टर को बैटरी से कनेक्ट करते हैं तो जितने भी इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, जितने भी इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर देते हैं। क्या करते हैं, पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर देते हैं। और क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन जब एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करते हैं ना, तो क्या कॉज करते हैं, करंट कॉज करते हैं। जी हाँ, जब ये इलेक्ट्रॉन्स एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करना शुरू करते हैं तो क्या कॉज करते हैं, करंट कॉज करते हैं। तो यहां पर ये जो इलेक्ट्रॉन है बैटरी की वजह से एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करने लगे और यहां क्या आ गया, करंट आ गया। क्या आ गया, करंट आ गया। तो अब करंट आ गया, कैसे आया ये समझ गए, लेकिन ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहां से आए? एक कहानी जो आप फ्री इलेक्ट्रॉन की बता रहे हो सर कि कंडक्टर के पास फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, तो कहां से आया ये फ्री इलेक्ट्रॉन, आइए उसके बारे में भी डिस्कशन करते हैं, ठीक है। चलिए, आई होप आपको चीजें क्लियर हो रही होंगी, थोड़ा सा पेशेंस रखो, आराम से चीजों को बहुत स्मूथली समझेंगे, ठीक है। कोशिश मेरी पूरी यही है कि आपको हर एक कॉन्सेप्ट समझ में आए, डाउट बिल्कुल भी ना हो। अगर है डाउट तो कमेंट सेक्शन आपके लिए बिल्कुल ओपन है, जाइए कमेंट लिखिए, मैं नेक्स्ट लेक्चर में उस कमेंट में जो डाउट आपने डिस्कस किया उसको जरूर मैं यहां पर आपको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो उसके लिए थोड़ा सा आपको मेहनत करनी होगी, टाइप करना होगा आपको, ठीक। काश यूट्यूब एक ऐसा फीचर देते ना जहां बच्चे क्या होता है ना वॉइस रिकॉर्ड करके अपना डाउट भेज दें तो ज्यादा अच्छा होता। चलिए कोई बात नहीं, ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी, वो भी आ जाएगा एक दिन। तो यहां पर देखिए हमारा एक कॉपर का एटम है, हमारा क्या है, कॉपर का एटम है। कॉपर के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? कॉपर के पास टोटल 31 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर 31 होता है। तो टोटल चार शेल में इसके इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, आपने के एल एम एन शेल के बारे में सुना ही होगा। चार शेल में टोटल इसके इलेक्ट्रॉन भरे होते हैं। पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे शेल, अच्छा सॉरी 29 होते हैं, नॉट 31, तो 29 होता है एटॉमिक नंबर इसका। तो के शेल में दो इलेक्ट्रॉन, एल शेल में आठ, एम में 18, तो कितने हो गए? दो आठ दस, दस और अठारह अट्ठाईस, अट्ठाईस और एक उनतीस, टोटल 29 इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो लास्ट शेल जो होता है एन शेल, जो एन शेल होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। कितना इलेक्ट्रॉन? एक इलेक्ट्रॉन होता है। अब मेरी बात समझना ध्यान से, कितना इलेक्ट्रॉन? एक इलेक्ट्रॉन। तो अगर मैं कॉपर का एक, अगर मैं कॉपर का एक रॉड ले लूं या कॉपर मेटल की कोई भी रॉड ले लूं, कॉपर मेटल का, मान लेते हैं ये मेरा कॉपर मेटल का रॉड है, ठीक है, या वायर है, सपोज that rod है, वायर है, जो भी समझना है, ये मेरा कॉपर एटम का, कॉपर का रॉड है। तो ये कॉपर का रॉड कैसे बना है भाई? कॉपर के कई सारे एटम्स अपने आप में अरेंज्ड होंगे, आपस में अरेंज्ड होंगे एक रेगुलर पैटर्न में, तो वो क्या बनाएंगे? एक पूरी रॉड बनाएंगे। तो कई सारे यहां पर जो होंगे, कई सारे यहां पर छोटे छोटे कॉपर के एटम्स प्रेजेंट होंगे, बिल्कुल ऐसे, ठीक है, जो यहां बना है फिगर बड़ा सा, ठीक है, ऐसे करके पूरे यहां पर कॉपर के एटम्स होंगे। आ रही है बात समझ में? ठीक है। अच्छा, तो अब ये जो कॉपर के एटम्स हैं आपके, हर एटम के पास एक फ्री, एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है आउटर मोस्ट शेल में, एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है आउटर मोस्ट शेल में। तो जो भी मेटल्स या कंडक्टर होते हैं ना, ये, ये क्या करते हैं, इनको जब सराउंडिंग से एनर्जी मिलती है, अब मैं जो बोल रहा हूं उसको लाइन को ध्यान से सुनिएगा, जितने भी कंडक्टर होते हैं ना, जब इनको सराउंडिंग से क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, तो ये उसी एनर्जी की मदद से क्या करते हैं, उसी एनर्जी की मदद से अपने आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को फ्री कर लेते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, मैं क्या बोल रहा हूं। ये जितने भी एटम्स होते हैं ना, एटम्स के जो outer most shell outer most electrons होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, ये एनर्जी गेन करते हैं। किससे एनर्जी गेन करते हैं? सराउंडिंग से। अब सराउंडिंग से इनको एनर्जी मिलती कैसे? तो वो एनर्जी किसी भी फॉर्म में मिल सकती है। वो आपको हीट एनर्जी के फॉर्म में मिल सकती है कंडक्टर्स को। जो कंडक्टर्स हैं उनको किस फॉर्म में मिल सकती है? हीट एनर्जी के फॉर्म में मिल सकती है, या किसी और तरह से एनर्जी उनको मिल सकती है, ठीक है। फोट-, मतलब फोटॉन्स के इंसिडेंट करने से एनर्जी मिल सकती है, बहुत तरीके हैं, ठीक है। लेकिन आप ये समझो, जब ये कंडक्टर जो होता है ना, कंडक्टिंग रॉड, जब इनको क्या मिलती है, सराउंडिंग से एनर्जी मिलती है किसी फॉर्म में, तो वो एनर्जी कंडक्टर एब्जॉर्ब कर लेता है। अब कंडक्टर बना किससे है? कंडक्टर बना एटम से। सीक्वेंस को समझिएगा, ठीक है। कंडक्टर किससे बना है? कंडक्टर बना है एटम्स से, एटम्स। तो कंडक्टर जो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा वो किसको मिलेगी? एटम्स को। और एटम में क्या प्रेजेंट है? इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। और सबसे पहले कौन सा इलेक्ट्रॉन आपको दिखेगा? आउटर मोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉन दिखेगा। तो जैसे ही कंडक्टर एनर्जी एब्जॉर्ब करता है ना, तो वो कंडक्टर की जो एनर्जी है वो सभी एटम्स में बढ़ जाती है। इक्वली नहीं कहूंगा, जो सरफेस पर एटम्स होते हैं उनको ज्यादा एनर्जी मिलती है, और जो थोड़े अंदर होते हैं, टाइटली डेंस मतलब लेयर के अंदर होते हैं, उनको थोड़ी कम एनर्जी पहुंच पाती है। लेकिन जो लेयर पर जो एटम्स होते हैं उनको ज्यादा एनर्जी मिलती है। मतलब लेयर नहीं कि पहली लेयर, ठीक है, एटम की एक लेयर बहुत थिन होती है, तो दस हजार बीस हजार की जो लेयर होती है एटम्स की एक के ऊपर एक, उनको ज्यादा एनर्जी मिल पाती है। तो अब वो एनर्जी किस एट, उन एटम से किसको मिलती है? उनके आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को। भैया एटम एक स्ट्रक्चर है जो किससे बना है? इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन से बना है। तो प्रोटॉन तो न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस बहुत अंदर है, तो जो सबसे आगे होगा उसको सबसे ज्यादा एनर्जी मिलेगी ना। आ रही है बात समझ में? अगर मान लेते हैं कोई पर्सन जो है बहुत सारी कैंडीज लेकर के आ रहा है, टॉफीज लेकर के आ रहा है, तो जब खुला ऑफर है कि जिसको जितनी टॉफी लेनी है ले लो, तो सबसे ज्यादा टॉफी कौन लेगा? जो सबसे पहले पड़ेगा ना, बच्चा दोनों हाथ से ऐसे बटोर लेगा, ऐसे लाओ सारी लाओ। तो यही हाल होता है आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन का। तो outer most electron most of the energy क्या करते हैं? एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और कोई भी इलेक्ट्रॉन एटम में रहना नहीं चाहता। दूसरा फैक्ट, कोई भी इलेक्ट्रॉन एटम में रहना नहीं चाहता, वो एटम से खुद को फ्री करना चाहता है। वो क्या करना चाहता है? वो एटम से खुद को फ्री करना चाहता है, वो एटम में नहीं रहना चाहता। तो जिस वजह से वो क्या करता है, जैसे ही उसको इतनी सफिशिएंट एनर्जी मिल जाती है कि वो अपने आप को एटम से छुड़ा सके। कैसे छुड़ाएगा, क्यों छुड़ाएगा? क्योंकि न्यूक्लियस ने पकड़ के रखा है। आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस ने पकड़ के रखा है। हालांकि आउटर मोस्ट शेल का जो इलेक्ट्रॉन होता है वो न्यूक्लियस से काफी दूरी पर होता है, तो उतना टाइट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता, उतना लार्ज फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता, लेकिन फिर भी होता है। लेकिन जैसी ये एनर्जी एब्जॉर्ब करता है सराउंडिंग से, क्या करता है, एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, तो एनर्जी एब्जॉर्ब करने के बाद वो क्या करता है, अपने आप को एटम से फ्री कर लेता है। और जैसे ही वो फ्री करता है तो क्या बन जाता है, फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाता है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन की कहानी क्या है, फिर से इन शॉर्ट, बहुत शॉर्ट में समझाऊंगा। जो भी कंडक्टर्स होते हैं या मेटल्स होते हैं, वो क्या करते हैं, जब वो सराउंडिंग में रखे रहते हैं तो वो सराउंडिंग से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं बहुत सारे फॉर्म्स में। अब वो एनर्जी कंडक्टर को मिलती है तो कंडक्टर से एटम को मिलती है, और एटम से सबसे पहले किसको मिलती है, आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स को। तो इलेक्ट्रॉन उस एनर्जी का एब्जॉर्ब करते हैं, उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद वो खुद को न्यूक्लियस के फोर्स से आजाद कर लेते हैं और एटम को छोड़ देते हैं, और क्या हो जाते हैं, फ्री हो जाते हैं। और यहां से आता है फ्री इलेक्ट्रॉन, और यही फ्री, फ्री इलेक्ट्रॉन का मोशन जो है वो करंट कॉज करता है। I hope आपको ये कहानी समझ में आई होगी, ठीक है। तो आइए वापस से हम अपनी कहानी पर चलते हैं। तो करंट क्या है, तो करंट क्या है इसको समझते हैं। तो करंट, व्हाट इज करंट? तो यहां पर ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मोशन हो रहा है कंडक्टर के अंदर, ये करंट कॉज करता है। तो सर अभी CHARGES पढ़ाया आप, आप इलेक्ट्रॉन्स पढ़ा रहे हो, तो करंट की जब डेफिनेशन आप देखोगे, करंट की जब आप डेफिनेशन को देखोगे तो what is current? The amount of charges flowing across the area per unit time is known as ELECTRIC CURRENT. तो किसी भी कंडक्टर से कितना चार्ज किसी एरिया से फ्लो कर रहा है वो क्या कहलाता है? ELECTRIC CURRENT कहलाता है। तो सर यहां पर अब इलेक्ट्रॉन फिर क्या क्या समझाने की कोशिश कर रहे हो आप, तो यहां ध्यान से देखो बेटा, देखो अब जैसे मैं कहूं मेरे पास, मैं, मेरा मास 65 केजी है, अब मैं कहूं एक 65 केजी का पर्सन चल रहा है, या मैं कहूं एक पर्सन चल रहा है, मैं एक पर्सन हूं, मान लेते हैं मेरा नाम ए है, तो ए चल रहा है, या तो मैं ये बोलूंगा या मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा 65 केजी का ऑब्जेक्ट चल रहा है। Suppose that we all are objects, तो मैं क्या बोलूंगा, दो चीज बोल सकता हूं, या तो मैं बोलूंगा ए चल रहा है, मैं अपना नाम बोलूंगा कि ए चल रहा है, या कोई बोलेगा ए चल रहा है, या कोई दूसरा पर्सन मुझे देख रहा है तो ये कहेगा कि 65 केजी का कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है। तो दोनों चीजें पॉसिबल है। तो मैं अगर कहूं तो मैंने कहा कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है, तो जब इलेक्ट्रॉन चलेगा तो चार्ज भी तो चलेगा, जब इलेक्ट्रॉन का मोशन होगा तो चार्ज का भी तो मोशन होगा। तो मैं कहूं इलेक्ट्रॉन मोशन में है या मैं कहूं CHARGES मोशन में है, इसमें क्या दिक्कत है? मैं कहूं इलेक्ट्रॉन मोशन कर रहा है, मैं कहूं चार्ज मोशन कर रहा है, क्या दिक्कत है? दोनों बात सेम है, क्योंकि चार्ज है किसके पास? इलेक्ट्रॉन्स के पास है। तो जब CHARGES का या इलेक्ट्रॉन्स का मोशन होता है किसी गिवन एरिया से, एक कंडक्टर की किसी गिवन एरिया, ये एरिया ही तो है, किसी गिवन एरिया से जब क्या होता है, जब CHARGES का मोशन होता है, इलेक्ट्रॉन्स का मोशन होता है किसी गिवन टाइम में, तो वो क्या कॉज करता है? करंट कॉज करता है। क्या कॉज करता है? करंट कॉज करता है। तो यहां पर वापस आते हैं करंट की डेफिनेशन पर। करंट की डेफिनेशन पर वापस आते हैं। The amount of charge flowing across the area per unit time is known as ELECTRIC CURRENT. अब यहां पर अगर हम देखें तो इसका जो अगर फॉर्मूला लिखें तो एक तो per unit time, per unit time कितना करंट पास कर रहा, कितना चार्ज पास कर रहा है किसी गिवन एरिया से, वो ELECTRIC CURRENT. तो ELECTRIC CURRENT का जो फॉर्मूला हो गया, ELECTRIC CURRENT का जो फॉर्मूला हो गया वो क्या हो गया? Charge upon time, charge upon time, यानी कि current is equals to, current का सिंबल आई है तो करंट इज इक्वल और चार्ज का सिंबल क्यू है, तो current is equals to Q by T, मतलब पर यूनिट टाइम। जैसे अब क्या होता है ना कि मैं बोलूं कि 5 सेकंड में 50 कुलम का चार्ज फ्लो कर गया, तो 5 सेकंड में अगर 50 कुलम का चार्ज फ्लो हुआ है तो वो करंट नहीं है। पर सेकंड कितना फ्लो हुआ, तो पर सेकंड अगर आप निकालोगे तो अगर 5 सेकंड में 50 कुलम का फ्लो हुआ है तो एक सेकंड में कितना होगा, 10 कुलम का, तो 10 कुलम पर सेकंड ये हमारा करंट है, 10 एम्पियर। कहने का मतलब यह है कि अगर मेरे से बोला जाए कि पांच, पांच जो है, अ, सेकंड में 50 कुलम का चार्ज फ्लो हुआ है, कितना चार्ज फ्लो हुआ है, पांच सेकंड में अगर 50 कुलम का चार्ज फ्लो हुआ है तो एक सेकंड में कितना फ्लो होगा, एक सेकंड में कितना होगा, 50 बाय 5 कुलम पर सेकंड, ठीक है। तो यहां पर कितना आ गया, 10 कुलम पर सेकंड, हर सेकंड 10 कुलम का, तो कुलम पर सेकंड ही तो एम्पियर है, तो ये 10 एम्पियर का करंट फ्लो हुआ है। तो करंट क्या है, पर सेकंड या पर यूनिट टाइम जो चार्ज का फ्लो हो रहा है उसी को हम क्या कहते हैं, करंट कहते हैं। किसी गिवन एरिया से पर सेकंड या पर यूनिट टाइम जो भी करंट फ्लो हो रहा है उसको हम क्या कहते हैं, चार्ज फ्लो हो रहा है उसको हम क्या कहते हैं, करंट कहते हैं, ठीक है। तो करंट का फॉर्मूला होता है चार्ज अपॉन टाइम। चार्ज की जो यूनिट होती है, अगर हम देखें तो करंट की यूनिट एम्पियर है, चार्ज की कुलम है, टाइम की सेकंड है। तो एम्पियर क्या हो गया, कुलम पर सेकंड हो गया। एम्पियर क्या हो गया, कुलम पर सेकंड हो गया। कभी-कभी एग्जाम में जो है, कभी-कभी एग्जाम में 1 एम्पियर की डेफिनेशन पूछ लेता है कि व्हाट इज 1 एम्पियर। तो 1 एम्पियर क्या है, 1 एम्पियर वो करंट है जब एक कुलम का चार्ज किसी एरिया से एक सेकंड में फ्लो करता है। जब एक कुलम का चार्ज किसी एरिया से कब फ्लो करता है, एक सेकंड में फ्लो करता है, तो उसको क्या कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, उसको 1 एम्पियर का करंट कहते हैं। कहने का मतलब यह है, अगर करंट का फॉर्मूला चार्ज अपॉन टाइम है तो एक कुलम का चार्ज अगर एक सेकंड के लिए फ्लो करे तो क्या आएगा, 1 कुलम पर सेकंड या 1 एम्पियर आएगा। तो 1 एम्पियर क्या है, 1 एम्पियर वो करंट है जब एक कुलम का चार्ज एक सेकंड के लिए किसी एरिया से फ्लो करता है, एक कुलम का चार्ज एक सेकंड के लिए किसी एरिया से फ्लो करता है तो जो करंट कॉज करता है वो कितना करता है, 1 एम्पियर का करता है। आ रही बात समझ में? तो 1 ampere is the SI unit of current. SI unit अगर आपसे कोई पूछे करंट की, एसआई यूनिट अगर आपसे कोई पूछे करंट की, तो वो क्या है, एम्पियर है। क्या है, एम्पियर है, ठीक है, एम्पियर है। एम्पियर बहुत बड़ी यूनिट है करंट की, पता है हमारे घरों में जो बिजली आती है वो भी लगभग 5 से 10 एम्पियर की आती है, ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं होती। तो यहां पर देखिए, तो हम छोटी यूनिट्स में डील करते हैं, तो छोटी यूनिट क्या है करंट की, मिली एम्पियर है और माइक्रो एम्पियर है। एक मिली एम्पियर में 10 की पावर माइनस थ्री एम्पियर का करंट होता है। 1 milli ampere is equals to 10 की पावर माइनस थ्री, दैट मीन्स 10 की पावर माइनस थ्री मतलब 10 की पावर माइनस थ्री का मतलब हजार गुना छोटा। एक एम्पियर का हजार हिस्सा करोगे तो एक हिस्सा 1 मिली एम्पियर के बराबर आएगा, ठीक है। और 1 माइक्रो एम्पियर, अच्छा ये जो 1 माइक्रो एम्पियर है ना, ये वही करंट है जो हमारे न्यूरॉन्स में फ्लो कर रहा है। हमारे बॉडी नर्व्स, हमारी बॉडी में पूरा नर्वस सिस्टम है ना, नर्व्स हैं बहुत सारे, तो नर्व्स में जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स ट्रांसमिट होती है वो माइक्रो एम्पियर के करंट जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स होती है वो माइक्रो एम्पियर्स में होती है। किसमें होती है? माइक्रो एम्पियर्स में होती है। तो माइक्रो एम्पियर में कितना करंट होता है? 10 की पावर माइनस सिक्स एम्पियर। मतलब अगर आप एक एम्पियर का 10 लाख हिस्सा करो, कितना हिस्सा? 10 लाख हिस्सा करो, तो जो एक हिस्सा होता है वो किसके बराबर होता है? वो 1 माइक्रो एम्पियर के बराबर होता है। आ रही बात समझ में? तो ये छोटी यूनिट्स है करंट की, ठीक है। चलिए, तो ये करंट के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब कुछ क्वेश्चंस को कर लेते हैं, ठीक है। हमारा CHARGES एंड करंट क्लियर हो गया। कोई भी डाउट हो बेझिझक आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, ठीक है। मैं नेक्स्ट में नेक्स्ट जो है लेक्चर बनाऊंगा उसमें जरूर क्लियर करूंगा, ठीक है। यहां देखिए एग्जाम्पल ये एनसीईआरटी का है, हालांकि अब कुछ चैप्टर्स कट गए हैं तो शायद ये अब एक्सरसाइज, ये जो एग्जाम्पल है ये 10.1 हो गया है, ठीक है, जो भी है देख लेना आप। एग्जाम्पल 12.1 क्या है, a current of 0.5 ampere is drawn by a filament of an electric bulb for 10 minutes. एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, उस इलेक्ट्रिक बल्ब में 10 मिनट के अंदर कितना करंट फ्लो हुआ, 0.5 एम्पियर का करंट फ्लो हुआ। तो आपसे पूछ रहा है find the amount of electric charge that flows through the circuit. तो हमें बताना है कितना चार्ज उस सर्किट से फ्लो हुआ है, कितना चार्ज उस सर्किट से फ्लो हुआ है। तो यहां पर कैसे करेंगे इसको, यहां पर कैसे करेंगे समझिए ध्यान से। तो यहां पर करंट क्या होता है, चार्ज अपॉन टाइम। हमें पता है कि 5 एम्पियर का करंट फ्लो हुआ है और कितने देर में हुआ है, 10 मिनट में। अब एक चीज याद रखना, जब भी आप किसी भी एसआई यूनिट को लेकर के काम कर रहे हो, एम्पियर एक एसआई यूनिट है, तो जो भी दूसरी यूनिट्स होनी चाहिए वो भी एसआई होनी चाहिए, जो दूसरी यूनिट होनी चाहिए वो भी क्या होनी चाहिए, एसआई यूनिट होनी चाहिए। तो मिनट को भी आप क्या करोगे, सेकंड्स में कन्वर्ट करोगे। तो ये कितना हो जाएगा, 10 मिनट में कितना सेकंड, तो सेकंड में जाने के लिए 60 से मल्टीप्लाई करते हैं ना, जी बिल्कुल करते हैं। तो ये सेकंड में हो गया, तो 5 is equals to Q by 600, तो 5 इंटू सिक्स हंड्रेड क्या हो जाएगा, यहाँ पर चार्ज आ जाएगा 5 6 30। तो यहाँ कितना आ गया, क्या three thousand, three thousand coulomb का चार्ज फ्लो करेगा क्या, ठीक है, क्या इतना चार्ज, अच्छा सॉरी करंट 0.5 एम्पियर था, कोई बात नहीं अभी कर लेंगे करेक्ट इसको, 0.5 एम्पियर था तो 0.5 था तो एक जीरो कम कर दो, फिर 0.5 था तो एक जीरो कम कर दो, 300 कुलम का जो चार्ज है वो क्या करेगा, वो फ्लो करेगा, क्योंकि एक पॉइंट एक जीरो एक डेसिमल हटाने में चला गया तो 60 इंटू फाइव बचेगा तो 300 आएगा। तो कितना कुलम का चार्ज फ्लो हुआ होगा 10 मिनट में, 300 कुलम का चार्ज फ्लो हुआ होगा। कितना चार्ज फ्लो हुआ कर होगा, 300 कुलम का चार्ज फ्लो हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसको नोट कर लीजिए, पॉज करके नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है calculate the number of electrons constituting 1 coulomb of charge. हो सकता है ये देखिए ये इंटेक्स का क्वेश्चन है, जस्ट जो एग्जांपल उसके नीचे इंटेक्स दिया होगा एनसीईआरटी में, उसको ये वही है, ये थर्ड क्वेश्चन है शायद ये। Calculate the number of electrons constituting 1 coulomb of charge. एक कुलम्ब ऑफ चार्ज कितना जो है, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चाहिए एक कुलम चार्ज बनाने के लिए। देखिए हमने अभी एक फॉर्मूला पढ़ा था, अभी Q is equals to N E पढ़ा था हमने। हमसे बोल रहा है कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चाहिए, कितना एन चाहिए ताकि चार्ज कितना हो जाए, Q कितना हो जाए, 1 कुलम्ब हो जाए। कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि चार्ज कितना हो जाए, 1 कुलम्ब हो जाए। और हमने बोला था कि जब हम इलेक्ट्रॉन्स की बात करेंगे तो माइनस लिखेंगे, ठीक है, माइनस एन ई। तो एक कुलम का चार्ज अगर इलेक्ट्रॉन बना रहे हैं, अगर इलेक्ट्रॉन एक कुलम का चार्ज बना रहे हैं तो वो एक कुलम नहीं होगा, माइनस वन कुलम होगा। तो minus one coulomb equal to minus N into minus N number of electron है, जो कि हमें निकालना है कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक कुलम का चार्ज बना रहे हैं, ठीक है।
तो यहां से क्या होगा, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बचेगा, one is equals to N into one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। तो एन क्या हो गया, एन हो गया one upon one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। तो टेन की पावर माइनस नाइनटीन नीचे है ना, डिनोमिनेटर में, उसको न्यूमिरेटर में ले जाएंगे तो प्लस नाइनटीन हो जाएगा, टेन की पावर वन इंटू टेन की पावर नाइनटीन हो जाएगा ये वन पॉइंट सिक्स। अच्छा देखिए, जो टेन की पावर है ना उसको छेड़ने की जरूरत नहीं है, उसको वैसे ही छोड़ दो। अब इनको सॉल्व करते हैं, वन अपॉन वन पॉइंट सिक्स। तो वन अपॉन वन पॉइंट सिक्स को अगर आप सॉल्व करोगे, वन अपॉन वन पॉइंट सिक्स को अगर आप सॉल्व करोगे तो आप इसको लिख सकते हो, पॉइंट हटाएंगे जीरो बढ़ाएंगे तो टेन बाई सिक्सटीन लिख सकते हो, या फिर इसको आप लिख सकते हो फाइव बाई एट। तो फाइव बाई एट को सॉल्व करते हैं थोड़ा, फाइव डिवाइडेड बाई एट, पॉइंट लगाएंगे जीरो बढ़ेगा तो फाइव सिक्स सॉरी फाइव सिक्स फोर्टी एट होता है, फाइव सिक्स फोर्टी एट होता है, टू बच गया, फिर जीरो बढ़ाएंगे, एट टू जा सिक्सटीन होता है, फोर बच गया, फिर जीरो बढ़ाएंगे, एट फाइव जा फोर्टी होता है, खत्म हो गया डिवाइड। तो कितना आ रहा है आंसर हमारा, कितना आ रहा है, point six two five into ten की पावर नाइनटीन इलेक्ट्रॉन्स। अच्छा ये पॉइंट अगर हम आगे शिफ्ट करेंगे तो एक पावर कम हो जाएगी, पॉइंट हटाना चाहते हैं ना हम, पॉइंट जब राइट साइड शिफ्ट करते हैं तो पावर घटती है, पॉजिटिव पावर घटती है। तो यहां हो जाएगा six point two five into ten की पावर एटीन, मतलब six point two five into ten की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स जा करके वन कुलम का चार्ज बनाएंगे। एक कुलम का चार्ज बहुत बड़ा चार्ज होता है, देख रहे हो कितने इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत पड़ रही है, six point two five into ten की पावर एटीन कुलम, मतलब eighteen, six point two five into ten की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स आपको चाहिए ताकि आप एक कुलम का चार्ज बना पाओ। कितना चार्ज बना पाओ, एक कुलम का चार्ज बना पाओ। आ रही है बात समझ में? चलिए ठीक है, ये क्वेश्चन भी हो गया, नोट कर लीजिए इसको, इसको पॉज करके नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, how many electrons pass through a lamp in one minute if the current is 300 milli ampere. मतलब अभी ऐसा ही कुछ क्वेश्चन किया था क्या हमने, शायद क्वेश्चन नंबर वन ऐसा ही कुछ था, ठीक है। तो यहां बोल रहा है कि कितना इलेक्ट्रॉन जो है वो पास करेगा एक मिनट में, किससे, एक लैंप से या बल्ब से, जिससे कि उसमें जो करंट आए वो कितना आए, 300 मिली एम्पियर का आए। तो यही फॉर्मूला लगा दो फिर, ठीक है। मैं कर रहा हूं, लेकिन आप मेरे सॉल्यूशन से पहले पॉज करिए, इसको खुद से करिए और आंसर मैच करिए कि जो मैंने किया और जो आपका आंसर आया क्या सही आया। चलिए मैं करता हूं, पहले आप पॉज करिए, खुद से करना। तो करंट का फॉर्मूला होता है चार्ज अपॉन टाइम। करंट कितना बोल रहा है, 300 मिली एम्पियर। चार्ज निकालना है, टाइम कितना दिया है, वन मिनट।
वन मिनट, ठीक है। अब 300 मिली एम्पियर को एम्पियर में करेंगे तो मिली एम्पियर से एम्पियर में जाओगे तो 10 की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे। क्यों? क्योंकि एक मिली एम्पियर में 10 की पावर माइनस थ्री एम्पियर, तो 300 मिली एम्पियर में कितना, तो 300 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री एम्पियर। अरे अभी देखा ना, एक मिली एम्पियर में अगर 10 की पावर माइनस थ्री एम्पियर का करंट होता है, 10 की पावर माइनस थ्री अगर नहीं समझ में आ रहा तो ध्यान से समझो। 10 की पावर माइनस थ्री का मतलब होता है, देखो वन मिली एम्पियर का मतलब एग्जैक्टली ये होता है, one milli ampere is equals to one upon thousand ampere, एक एम्पियर का हजारवां हिस्सा। अब हजार को जो है आप टेन की पावर थ्री लिख सकते हो, तीन जीरो है ना तो टेन की पावर थ्री लिख सकते हो। टेन की पावर थ्री को ऊपर ले जाओगे, जब आप डिनोमिनेटर से कोई चीज न्यूमरेटर में ले जाते हो, डिनोमिनेटर से कोई चीज न्यूमरेटर में ले जाते हो तो उसकी पावर निगेटिव हो जाती है, तो इसीलिए हम मिली एम्पियर को ऐसे लिखते हैं, ठीक है। अब समझ में आया? तो एक मिली एम्पियर में अगर इतना एम्पियर है तो तीन सौ में कितना होगा, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। अच्छा, अब मैंने बोला था ना कि मिनट को क्या करेंगे, सेकंड्स में करेंगे, तो ये हो जाएगा सिक्सटी सेकंड्स। तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर आएगा सिक्सटी सेकंड्स, वहां डिवाइड हो रहा है तो इधर आकर के क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर क्या आएगा, सिक्स थ्री सा एटीन, तो ये आ गया एटीन और तीन जीरो लगा दो, इनके पास दो, इसके पास एक, तो टोटल तीन जीरो लगा दो, थ्री सिक्स एटीन और जितने जीरो उनको लगा दो, इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। अच्छा, टेन की पावर माइनस थ्री को अभी मैंने बोला कि क्या होता है, टेन की पावर माइनस थ्री का मतलब होता है वन अपॉन थाउजेंड, तो मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, मतलब उसको ओपन कर दिया, तो तीन जीरो थे, तीन जीरो कट गए, तो कितना बचा, एटीन कुलम्ब आया। तो अट्ठारह कुलम का चार्ज जो है, अट्ठारह कुलम का चार्ज जो है वो एक मिनट में फ्लो करेगा, तब कितना करंट बनाएगा, थ्री हंड्रेड मिली एम्पियर का करंट बनाएगा। किसमें, उस लैंप में। इसको भी नोट कर लीजिए, मैच कर लीजिए आप, क्या सही आया आपका आंसर, क्या आपका आंसर सही आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। If 2.25 into ten की पावर 20 electrons passes through a wire in one minute, अगर इतने इलेक्ट्रॉन्स, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना दिया है, 2.25 इंटू टेन की पावर 20, इतने इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो क्या कर रहे हैं, वो एक मिनट में, कितने टाइम में, एक मिनट में, एक मिनट यानी 60 सेकेंड्स में, 60 सेकेंड्स में अगर वो क्या कर रहे हैं, वो वायर से पास कर रहे हैं, find the magnitude of the current through the wire. तो हमें बताना है कि वायर में कितना करंट होगा, वायर में कितना करंट होगा। तो करंट का फॉर्मूला क्या होता है, चार्ज अपॉन टाइम। अब यहाँ तो चार्ज नहीं पता, लेकिन हमें पता है कि चार्ज निकालते कैसे, चार्ज कैसे निकालते हैं, number of electron into E, basic charge, ठीक है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना दिया है, 2.25 दिया है इंटू टेन की पावर 20, और E कितनी होता है, E का वैल्यू क्या होता है, वन, एक इलेक्ट्रॉन पर इतना चार्ज होता है तो इतने इलेक्ट्रॉन पर कितना होगा, मल्टीप्लाई कर देंगे, अपॉन टाइम कितना है, 60 सेकेंड्स। तो यहां से देखो पावर बेस सेम है, पहले इनको देखो 10 की पावर, ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं आपस में, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी। तो 20 में माइनस नाइनटीन ऐड करोगे तो कितना बचेगा, 20 में माइनस नाइनटीन ऐड करोगे तो 1 बचेगा, 10 की पावर 1 बचेगा। 10 की पावर 1 बोलूं या 10 बोलूं, बात सेम है, 10 की पावर 1 10 ही होता है, ठीक है, अपॉन 60। अब क्या करें, तो यहां से 0 से 0 कट गया, ठीक है। अब यहां पर देखिए, अब या तो पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करा लीजिए या पहले 6 से किसी को डिवाइड करा लीजिए। तो मैं मल्टीप्लाई करा लेता हूं, 2.25 इंटू 1.6, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री वन, ट्वेल्व और <clears throat> थ्री फिफ्टीन, कैरी वन, ट्वेल्व थर्टीन, ठीक है, ठीक है, कितना आएगा, तीन, फोर पॉइंट सिक्स आएगा। कितना आएगा, फोर पॉइंट सिक्स बाई सिक्स। तो फोर पॉइंट सिक्स बाई सिक्स को करोगे तो ये आएगा अप्रोक्सीमेटली zero point seven, zero point seven six ampere. Zero point seven six ampere हमारा जो करंट है वो फ्लो करेगा वायर से। देखिए, तो इस तरीके से आपके यही दो फॉर्मूले हैं, हमने कितने दो ही फॉर्मूले देखे अभी यहाँ पर जो यूज हो रहे हैं बार बार। एक तो हो रहा है Q, uh, I is equals to Q by T, current is equals to charge upon time, और दूसरा Q is equals to N E, Q is equals to N E। तो ये दो फॉर्मूले का यूज किया और हमने चार पांच क्वेश्चन इस पे बेस्ड करे हैं, और इससे ज्यादा इसमें क्वेश्चन नहीं बनने वाला। आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। कोई डाउट वगैरह है, कहीं कोई पॉइंट ऐसा जो मेरी बात में मैं, मैंने समझाते समय आपको समझ में नहीं आया, तो आप उसको कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं नेक्स्ट लेक्चर में पक्का उसको डिस्कस करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू। और प्लीज हमारी वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी शेयर करिए। आपका लाइक और कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। आई होप आप हमारे साथ जुड़ करके अच्छा फील कर रहे होंगे और आपको चीजें समझ में आ रही होंगी, आपकी पढ़ाई थोड़ी ईजियर हुई होगी। Thank you.